कनाडा में मारे गए गैंगस्टर devindarbambiha गैंग के सुखा दुनके के मामले में अब एक नया मोड़ आ चुका है। पहले तो ये खबर आई थी कि gangsterlawrancebisnoi ने ही सोशल मीडिया पर जिम्मेदारी ली थी। lawrancebisnoi ने उसे मारा था और मरवाया था, मारा क्या था, मरवाया था। और सोशल मीडिया पर जैसे हमेशा जिम्मेदारी ली जाती है वैसे ही lawrancebisnoi ने उसकी जिम्मेदारी ली। लेकिन उसके बाद jaggubhagwanpuria भी जिम्मेदारी लेने आया और यही शुरू हुआ खेल कंफ्यूज होने का कि आखिर लॉरेंस ने मरवाया या फिर जग्गू ने। अब देखिए, इसमें बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। खुलासा ये हुआ है कि lawrancebisnoi का इसमें कोई भी हाथ नहीं है। अभी तक मीडिया रिपोर्ट में जितनी भी बातें की जा रही थी, जितने भी दावे किए जा रहे थे कि lawrancebisnoi ने उसे मरवा दिया और lawrancebisnoi का ये वो पता नहीं किस तरह की बातें कही जा रही थी, और हमने भी आपसे बताई जो मीडिया रिपोर्ट में बातें निकल कर सामने आई थी। लेकिन अब ऐसा कहा जा रहा है, कहा भी जा रहा है और पुख्ता सबूत भी है कि lawrancebisnoi ने कुछ नहीं करवाया, उसे तो पता भी नहीं है गैंगस्टर सुखा दुनके मारा गया। तो इस पूरे कहानी की शुरुआत करेंगे, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और आपको बताएंगे कि आखिर में मारा किसने और क्या कुछ खुलासा हुआ है। एक एक बातें बहुत ही डिटेल में बताएंगे। नमस्ते, मेरा नाम है देवनाथ और आप देख रहे हैं BDF NEWS की क्राइम सीरीज खलनायक, जिसमें हम आपको रोजाना सुनाते हैं जुर्म की दुनिया की कहानियाँ, किसी खबरों के बारे में अपडेट भी बताते हैं। तो उसी तरह से अपडेट बता रहे हैं गैंगस्टर सुखा दुनके, चूँकि हम परसों से इस खबर को कवर कर रहे हैं तो इसके एक एक पॉइंट को हम बारीकी से समझ रहे हैं और आपको समझाने की कोशिश भी कर रहे हैं। देखिए, परसों जब खबर आई सुखा दुनके की, बहुत ही शॉक्ड करने वाली खबर थी और मैंने भी देखा कि सुखा दुनके जो बम्बिहा गैंग का मेंबर था, जिसके बारे में कहा जाता था कि तीन दिन पहले जब खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट आई थी कि वही सुखा दुनके लॉरेंस के छोटे भाई अनमोल बिश्नोई और goldibrar को मारने की प्लानिंग कर रहा है, हरियाणा के दो गैंगस्टरों के साथ जो इस वक्त अमेरिका के कैलिफोर्निया में है। एक का नाम था neerajpandith, दूसरे का नाम था विनय शर्मा, दोनों हरियाणा के थे और ये सब अलायंस हुआ था अर्शदीप डल्ला के साथ ही। अब उसके बाद निकलकर सामने आया कि lawrancebisnoi गैंग ने सुखा दुनके को ही मरवा दिया। अब लोग हैरत में पड़ गए कि दो दिन पहले जो खुफिया रिपोर्ट निकलकर सामने आई थी, गैंगस्टर हैरी जो पकड़ा गया था बम्बिहा गैंग का, जिसने संदीप नांगल अंबिया के हत्यारों की कार चलाई थी, उसने खुलासा किया था कि सुखा दुनके इन सबको मारने की प्लानिंग कर रहा है। तो ये बातें lawrancebisnoi के साथ ही goldibrar को कैसे मालूम चली और कैसे goldibrar ने उसे मरवा दिया। अब गैंगस्टर सुखा दुनके की कहानी तो आपको पता है कि उसे कैसे मारा गया, क्यों मारा गया, किसने मारा, सब कुछ बातें आपके सामने है। जो बातें मैं आपको बता रहा हूँ वो बातें हैं gangsterlawrancebisnoi के सोशल मीडिया पोस्ट को लेकर, जो अब झूठा कहा जा रहा है। और ये बातें मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं झूठा नहीं कह रहा हूँ, ये बातें अब lawrancebisnoi जहाँ पर है वहाँ का जेल प्रशासन कह रहा है।
देखिए, आप सभी को पता है कि lawrancebisnoi कल अहमदाबाद कोर्ट में उसकी पेशी थी। इस वक्त वो साबरमती जेल में है और जब कल वो जेल में पेश हुआ था तो उसने जो याचिका लगाई थी, मैंने उसके बारे में कल के वीडियो में आपसे बताया था कि वो कहता है कि मुझे गैंगस्टर या फिर आतंकवादी मत कहा जाए। इस इन सब बातों पर वो लड़ाई लड़ रहा है, चिढ़ रहा है lawrancebisnoi कि भाई मुझे गैंगस्टर मत कहो, भगत सिंह वाली टी शर्ट मुझे पहननी है। ऐसे में जेल अधिकारियों का बयान आया है निकल कर सामने और ये कहा गया है कि lawrancebisnoi किसी भी तरह से सोशल मीडिया पर जिम्मेदारी नहीं ले सकता, क्योंकि इस वक्त वो गुजरात के अहमदाबाद के साबरमती जेल में कैद है। ना ही lawrancebisnoi के पास कोई एक्सेस है इंटरनेट फ़ोन का और ना ही lawrancebisnoi से मिलने कोई आया था जिससे lawrancebisnoi ये करवा दे। हालांकि lawrancebisnoi से इस, मा, इस मामले में पूछताछ भी हुई है। lawrancebisnoi फिलहाल मना कर रहा है कि भाई मेरा इसमें कोई लेना देना नहीं। अब सवाल उठता है कि भैया जब lawrancebisnoi का कोई लेना देना है ही नहीं तो lawrancebisnoi के नाम पर सोशल मीडिया पर यह पोस्ट कौन कर रहा है? तो आपको बताएं, आजकल देखा जाता है कि गैंगस्टर जब किसी बड़ी वारदात को अंजाम देते हैं तो बाकायदा वो सोशल मीडिया पर पोस्ट करना सीख गए हैं और ये पोस्ट करके वो ये बताना चाहते हैं दरअसल कि देखिए हमसे डरिए और हमसे बड़ा गैंगस्टर कोई है नहीं, और इनके नामों का इस्तेमाल भी किया जाता है। अब आप खुद अंदाज़ा लगाइए कि lawrancebisnoi ने अगर इस पोस्ट को नहीं किया तो lawrancebisnoi के नाम पर ये सियासी रोटी कौन खेल रहा है? कौन सोच रहा है कि अगर हम lawrancebisnoi के नाम पर ऐसा पोस्ट डालेंगे तो इससे हम फ़ायदा भी उठा सकते हैं। तो अब से पहले कई बार ऐसे केस देखने को मिले हैं जो दिल्ली का neerajbawana हो, गोगी हो, टिल्लू हो, बहुत सारे गैंगस्टर ऐसे हैं जिनके नाम पर इस तरह की जो अवैध खबरें आती थी, बाद में उनका खुलासा होता था, पुलिस करती थी खुलासे। तो इस केस में भी वही दिख रहा है लॉरेंस और सुखा दुनके और जग्गू के केस में। दूसरी तरफ जग्गू के केस को अभी कुछ नहीं कहा जा सकता क्योंकि जग्गू के मामले में भी कुछ नहीं हुआ है। जग्गू का जो पोस्ट है अभी वही है। तो हो सकता है कि jaggubhagwanpuria ने ही इस गैंगस्टर को मरवाया हो, क्योंकि jaggubhagwanpuria devindarbambiha गैंग से रंजिश तो रखता था और वो वक्त भी याद होगा आपको जब devindarbambiha ने jaggubhagwanpuria गैंग के दो बदमाशों को किडनैप किया था और उन्हें कहीं और ले जाके एक की हत्या हो गई थी और उस दौरान करीब कई गोलियां चली थी तरनतारन ज़िले में पंजाब के। खैर, ये सब कहानी मैंने बता रखी है आपसे। तो यहाँ बताने की कोशिश मैं ये कर रहा हूँ कि jaggubhagwanpuria का दावा हो सकता है कि सच हो कि उसी ने इस gangstersukhadunke की हत्या करवाई हो, क्योंकि lawrancebisnoi तो मना कर रहा है। अब जो भी हो, देखना अहम होगा कि इस केस में आगे क्या कुछ निकल कर सामने आता है। वैसे हर बदलते दिन के साथ इस केस में अलग अलग मोड़ सामने आ रहे हैं। तो अपने राय दीजिएगा इस वीडियो पे और आपको क्या लगता है नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। नमस्ते, जय।
खबर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन का बटन दबाइए B D F news की खबरें सबसे पहले देखने के लिए।